हालो दोस्तों एक बार फिस्टे स्वागत है आपका हमारे आज के इस नए वीडियो में दोस्तों यहां हम आपके एपसंसे रिलेटर जो भी प्राब्लम है इको टेंक के प्रिंटर में उसका सिल्यूशन लेकर किया है यहां पर आप प्रिंटर के माडल देख लिए जो भी करें लिए निश्यत आपकी प्राब्लम साट आउट हो जाएगी आपने हो सकता इससे पहले भी बहुत से वीडियो इस देखे हूं आपको लग रहा हो कि यह भी वीडियो बिल्कुल उसी तरीका का है लेकिन नहीं आप वीडियो को देखी अगर फिर भी आपकी प्राब्लम साल्ब नहीं होती है तो नीचे स्क्रीन पर नंबर लिखा हुआ है आप इस पर कर लीजिए का मैं आपकी प्राब्लम को साल्ब कर दूँगा एनी डेस्क से या टीम वीवर से किसी भी तरीके से आनलाइन में आपकी प्राब्लम का सिलूशन कर दूँगा सबसे पहले तो हम सबसे पहले तो आपको क्या करना है कि आपको सबसे पहले तो चेक करना है कि सर्विस रुकार्ट की जो प्राब्लम कैसे या रही है तो इसके लिए आप स्टार्ट में जाएंगे लेकिन अगर विंडोस 7 है तो आप स्टार्ट में जाएंगे उसके बाद आप जाएंगे डि सब्सक्राइब प्रिंटीन्स तरीके से प्रिंटिंग प्रिंट्स पर क्लिक करेंगे जा है ऑप अप करेंगे यहँ También ऑपर के तरप और सर्टीन्स करेंगे यहां पर जो भी आपके printer का status है वो यहाँ पर लिखकर किया जाएगा अगर यह status आपके पास service required लिखकर किया रहा है service required तो निश्चे थी यह video आपके लिए है इस video में आप बने रही है मैं आगे आपको बताता हूं कि आपको क्या करना है आपको सबसे पहले तो यह select करना है कि आपका printer क के लिए ही video बना देता हूं तो वहां लीजे कि आपका एकतारीस पचास एकतारीस साथ कोई भी printer है आपको बस जरूरत है कि आप description box में जाए वहां पर आपको लिंक मिल जाएगा हमारी playlist का जिसका नाम है printer उसमें आपके सभी वीडियो मिलेंगे सब बिल्कुल फिरी है कोई भी चार्ज किसी को नहीं देना सब सब कुछ में ने फिरी बताया है अब यहां पर एक तालीस पचास जो printer है इस पर आपको राइट क्लिक करना है इस फोल्डर पे एक्सट्रेक्ट फाइल उसके बाद आप इसे एक्सट्रेक्ट करेंगे लेकिन आपको ध्यान रखना है एक अब यहां पर देखें प्रोटेक्ट्ट्ट आपको बंद करके रखना है उसके बाद आप इसे ओपेंट करेंगे बाद आप के सामने तीन फाइल कि आएगी बलकि दो फाइल आएगी यहां पर डीविभी फाइल आईगी कि अब इस फाइल में आपको क्या है कि बस कुछ नहीं यह जदा बस आपको इतना है कि यह आपको यह रिश्टर टू लिविच करने में कोई भी प्राब्लम हो आप सही आप खुद से ना कर पाएं तो आप इस नंबर पर कर लिजी हाला कि नंबर स्क्रीन पर भी स्क्रॉल कर तो आप हमारे से नंबर पर काल कर लिजेगा मैं आपका जो भी प्राब्लम होगा उसे इन डेस्क के थूरू या टीम वीवर के थूरू जैसे भी आपको सही लगता है उस तरीके से में इस प्राब्लम का सेलिशन कर दूँगा तो चलिए अब बताते हैं कि आपके पास यह 41 सब्सक्राइब करेंगे तो यहां पर क्या करना है कि जो एडीजे प्रॉग पहली फाइल आएगी पहले तुम्हें से बता देता हूं तो इसके लिए आप इस फाल को एक्टेक्ट करेंगे उसके बाद आप इसे फोल्डर आपके सामने आएगा इसे आप उपन करेंगे ठीक हार्डवेर आईडी हर सिस्टम की यूनिक होती है तो आप यह न सोचे कि आपने कापी कर ली तो यह ही अप्लिकेसन आप किसी दूसरे में भी काम करेंगा इसा नहीं होता है यहां पर काम कर रहा है आगे आप काम नहीं करेगा हार्डवेर आपको आना है कीगन का जो सब्सक्राइब कर देंगे करेंगे अब देखेंगे लग's के ग्यूट करेंगे यहां पर कर कोई और आइड hierarchy को जो भी have और नीचे की तरफ स्कॉल करके आएंगे यहां पर आप देखेंगे लिखाई से पर जैसे आप किलिक करेंगे तो हाड़वेर आड़ी अपकी से हो जाएगी लेकिन अभी आपकी जन्रेट नहीं हुए तो इसके लिए आप कर देंगे क्रिए लाइसेंस की यहां पर क्लिक करने आपको इन फाइलों को यहां से सिंपल सा कर लेना है कॉपी राइट क्लिक करके इन्हें आप यहां से कर लेंगे कॉपी कॉपी करने के बाद आप जाएंगे बैक में और बैक जाने के बाद आपका जो यह फोल्डर है इस फोल्डर को आप यहां से करेंगे और इस फोल्डर अब यहां पर आपको क्लिक कर देना है तो आपके सामने रिश्टर टूल से खुल कर किया गया अब यहां पर सबसे पहले तो आपको अपने प्रिंटर का माडल चुनना है डटो मॉडल चुने के लिए आप इस तरफ देखें के लिखा है select नीके हैप। जीसे आप सेलक्ट में करेंगे करें। इस पर ही अपकी अपनेกर कर सेलक्ट कर लिए उसके बाद में port भी आएगे औरु यहां आटो ही सेलेक्शन का अपस्वा रहा है यहां आटो को अप work करके यहां से आपका जो ही printer connector का छो गाट का माड़ल यहां पर यहां पर दिके आएगा बस करना के आपको है कि अपने printer को connect कर देना है अपने laptop के साथ में और printer को कर देना है आन ओके printer आन होना चीए और आपका जो भी model है वो यहां पर लिख कर किया जाएगा हालाग मेरे पास अभी 80-50 model नहीं है तो मैं 31-30 यहां पर select कर लेता हूं एक जांपल के लिए उसके बाद हम यह से और आपके करने के बाद आप देखेंगे कि आपके सामने विंडू इस तरीके से आ गई आप इसमें आपको नीजे के तरफ पार्टिकुलर एडिजस्टमेंट ओर का अप्सर मिला है इस पर आप क्लिक कर देंगे यहां क्लिक करेंगे थोड़ा सा वीड करेंगे और इसके यहां पर फूल हो चुका है आपको दरेंगे यहां पर मेन रेकाइज करेंगे यहां पर देंगे दोन और क्लिक करने आपको क्लिक कि एकolare यहां पर कम्यूनिकेशन का यहां पर मैसे जाएगा तो मैसे सिर्व इस लिए आ रहा है क्योंकि मेरा जो प्रिंटर है बहुत दूसरा है और माडल जो यहां पर मैने सेलेक्ट किया वो दूसरा है आपके सामने प्रॉब्लम नहीं आएगा तब जब आप 41-50 प्रिंटर होगा करेंगे तो यहां पर हम चेक्ट करते ही यहां पर लिख कर किया जागा कि कितना इबेस्टेजिंग पैड़ है 6345 यह होता है वो टोटल होता है उससे जदा अगर होगा यहां पर 100 परसेंट अगर लिख कर किया गया तो इसका मतलब है रिसेट करने की जूरूत है अब करेंगे तो आपको लिख कर के आएगा प्लीज रिस्टार्ट यूर प्रिंटर प्लीज टर्न आप यूर प्रिंटर इस तरीके से एक बार निंग आए तो आपको अपना प्रिंटर जो है उसे आफ कर देना है प्रिंटर को आप करेंगे उसके बाद आन कर देंगे प्रिंटर पान करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका प्रेंटर्ट सही हो चुका है बाकी यह प्रोसेस फालो करने में या जो जो कुछ मेने बताई इसको कुछ भी आपको प्रावलम आती है तो बस आप यह काम कर लिजिए कि मैंने जो आपको नमबर दिया है स्क्रिन पे आप नमबर की solution चाहिए है कोई help चाहिए तो वह भी में दे दूगा तो टेंशन बिल्कुल में लीजिए बस जरूरत है कि आप बस काल कर लिए प्रिंटर आपको कोई भी हो प्राब्लम और solution लगबग सेम है तो यह टेंशन आप में बिल्कुल में लीजिएगा कि मैंने यहां पर 3150 यह 4050 को बताया है आपके पास प्रिंटर करती द्रस है तो अब कैसे होगा कोई दिक्कत रही है प्रोसेस अब का सेम है और हां मैं यह बता दूँ कि इसे आप डाउनलूड किस तरीके से करेंगे इस रिश्टर को डाउनलूड करने के लिए आपको क्या करना डिस्क्रिप्शन में सोब्स्राइब कर लिए लाइगे लस्ट में आपको हमारे जो कांठेक डीटेल है वो मिल जाएंगे उनमें आप यद gouvernement करेंगे इस्टार ग्र ﷻ आप मेंकी सुजाब देना है है या चानल सकते हैं वीडियो पसंद रहा है cioè net कर लिए तो आप साइब बिचानल को दिस्क्रिप्टिन में जाकर को प्लेलिस्ट को एक बार जोरू बाच करिए हो सकता है कि कोई वीडियो आपके काम का निकले मिलेंगे एक नहीं जनकरी के साथ अब तक मुझे दीजिए इजाजत धन्यवाद